Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's homoeopathy. Friends, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं panic attack और उसकी होम्योपैथिक दवाइयों के बारे में। Panic Attack मतलब घबराहट का दौरा। जो घबराहट का दौरा होता है, अगर ये किसी को बार-बार होता है तब इसको हम पैनिक डिसऑर्डर बोलते हैं। तो friends, panic attack, panic disorder एक तरह का एंग्जाइटी डिसऑर्डर होता है। इसके पहले मैंने जनरलाइज्ड एंग्जाइटी डिसऑर्डर यानी जिसमें हम थॉट्स प्रोसेस को नहीं रोक पाते हैं, ओवर थिंकिंग की जो प्रॉब्लम होती है उसके ऊपर बात की थी। तो पैनिक डिसऑर्डर, एक panic attack जो होता है, ये बहुत ही ज़्यादा मिलती जुलती एक कंडीशन होती है Heart Attack से। तो उसके भी डिफरेंसेस के बारे में हम जानेंगे कि कैसे हमको पता चलेगा कि जो ये दौरा जैसी कंडीशन बन रही है ये हमारी panic attack की है या Heart Attack की situation है। पहले हम कारणों की बात करते हैं कि panic attack क्यों होते हैं। तो फ्रेंड, जो panic attack होते हैं मोस्टली ऐसे लोगों को होते हैं जो लोग बहुत ज़्यादा वल्नरेबल होते हैं, जिनको छोटी-छोटी सी बात असर कर जाती है, या जो, जो जिनका जो माइंड होता है उतना स्ट्रांग नहीं होता है, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव टाइप के जो लोग होते हैं, बहुत इमोशनल जो लोग होते हैं, जो लोग अपने विचारों पर कंट्रोल नहीं कर पाते हैं या किसी दूसरे के विचार से बहुत ज़्यादा प्रभावित हो जाते हैं, ऐसे लोगों को panic attack या पैनिक डिसऑर्डर होते हैं। कुछ और इंपॉर्टेंट रीजंस होते हैं, जैसे अगर हम केस टेकिंग करते हैं, पेशेंट से बात करते हैं, तो पेशेंट बताते हैं कि उनको panic attack की प्रॉब्लम चार पाँच साल पहले तब शुरू हुई थी जब उनकी ऑफिस के सामने कई लोगों ने उनको कुछ बुरा भला बोल दिया था, उनके मैनेजर ने उनको कुछ बोल दिया था, उसके बाद से उनको panic attack होने लग गया है। या कई बार ऐसा होता है कि कोई लोग किसी भी एक situation से उसको जोड़ करके बताते हैं, तो हमेशा एक कॉज ज़रूर बन करके आता है panic attack में। Panic Attack के पीछे स्ट्रेस भी हो सकता है, या किसी को, किसी का बिछड़ना हो सकता है, जैसे किसी का ब्रेकअप हो सकता है, या किसी की डेथ हो सकती है जिसको आप, जो आपके रिलेटिव थे, जिसको आप बहुत पसंद करते थे, उनके डेथ से भी रिलेट कर सकते हैं। या panic attack मोस्टली ऐसे लोगों को भी होता है जिनको बहुत ज़्यादा नशे करने की आदत होती है, ड्रग्स लेने की आदत होती है, स्मोकिंग, अल्कोहल लेने की आदत होती है, जिसके कारण उनका शरीर बहुत कमज़ोर पड़ जाता है। तो ऐसे लोगों के अंदर भी पैनिक अटैक्स होते हैं। अब हम बेसिकली डेफिनेशन की बात कर लेते हैं कि panic attack होता क्या है। तो panic attack होता है घबराहट का दौरा, जिसके अंदर जो पेशेंट होता है बहुत ही सेट ऑफ सिम्टम्स को महसूस करता है। सबसे पहली चीज़ जो उसको लगती है कि पूरे शरीर में कुछ अजीब सा ख्याल, अजीब सा सेंसेशन उसको लगने लगता है कि एक साथ बहुत सारी बीमारियां उसको घेर लिया है और शायद वो बीमारियां ठीक नहीं होने वाली हैं। इसके साथ साथ में जो panic attack होता है उसके जो सिम्टम्स की अगर हम बात करें तो उसमें एक तेज़ दर्द सा हो सकता है सीने में, साथ में गला सूखने जैसा लग सकता है, बहुत पसीना आने लगता है, स्पेशली ये जो आपके हथेलियाँ होती हैं बिल्कुल गीली हो जाती हैं, कुछ बोल पाने में या कुछ निगल पाने में उसको परेशानी होती है, चक्कर आने जैसा महसूस हो सकता है, तेज़ सिर दर्द हो सकता है, या इसके साथ में बहुत सारे लोगों को चक्कर की समस्या आ सकती है, नाउजिया या वॉमिटिंग जैसा भी महसूस होता है। डिफरेंसेस की अगर हम बात करें, क्योंकि जो पेशेंट होते हैं जिनको भी panic attack होता है उनको बिल्कुल लगता है कि उनको भी Heart Attack हो गया है और उनकी डेथ होने वाली है। फियर ऑफ डेथ बहुत ज़्यादा होता है। उन, वो जितनी देर के लिए वो panic attack होता है उनके लाइफ का सबसे वर्स्ट टाइम होता है, क्योंकि उनको लगता है कि इसके बाद वो ज़िंदा नहीं रहने वाले हैं। तो पहले हम डिफरेंसेस के बारे में जानेंगे कि panic attack और Heart Attack में कैसे डिफ्रेंशिएट हम कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जो panic attack होता है और Heart Attack होता है, इसके जो सिम्टम्स होते हैं बहुत ज़्यादा मिलते हैं आपस में, लेकिन अगर हम बारीकी में जाएंगे तो डिफरेंसेस के हम पता कर सकते हैं। जैसे कि जो panic attack होता है हमेशा एक इमोशनल चीज़ से जुड़ा हुआ होता है, आपके थिंकिंग प्रोसेस से जुड़ा होता है, आपके दिमाग से जुड़ा होता है। कोई भी, कोई भी एग्जर्शन आपको करना है, आपके, आपने उसके बारे में सोच लिया, कोई आने वाला है, कोई जाने वाला है, आप एग्ज़ाम देने आने वाले हैं, आप अपना इंटरव्यू देने वाले हैं, आप किसी ऐसे इंसान से मिलने वाले जिससे मिलना बहुत इंपॉर्टेंट है और अगर आप सही से अपने आप को रिप्रेजेंट नहीं कर पाए तो आगे चल के कोई परेशानी हो सकती है। कुछ भी ऐसे जिसमें आपका दिमाग बहुत चलता है और उसके बाद अगर आपको ऐसे सिम्टम्स आते हैं तो डेफिनेटली ये panic attack हो सकता है। Heart Attack जब भी होता है, अगर आप एक्सर्शन करते हैं, फिजिकली मूव कर रहे हैं, सीढ़ियाँ चढ़ रहे हैं जिसमें हार्ट को बहुत पंप करना होता है, एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो कहीं पे भी अगर आप फिजिकली बहुत ज़्यादा एक्टिव हो रहे हैं तो उसमें Heart Attack के चांसेस बनते हैं। दर्द की अगर बात करें तो जो panic attack होता है उसमें भी सीने में ही दर्द होता है, जकड़न जैसा महसूस होता है और थोड़ी सी देर दर्द होने के बाद वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है। और जो panic attack का दर्द होता है आपके सी, स्पेशली सीने में ही रहता है, या स्पेशली जो आपकी जो स्टर्नम होती है, जो ब्रेस्ट बोन होती है, वहाँ पर ये होता है। और जो Heart Attack का जो पेन होता है वो लेफ्ट साइड में होता है, या आपके पीछे भी जा सकता है, स्कैपुला में जा सकता है, लेफ्ट हैंड से आकर के आपके फिंगर्स तक आ सकता है। तो फ्रेंड्स, ये मिरर्ड वीडियो बन रही है तो आपको उल्टा दिखेगा, ये मेरा लेफ्ट हैंड है, आपको शायद ये राइट दिखेगा। और इसके साथ में आपके जॉ में जा सकता है। तो इसका जो Heart Attack का पेन होता है वो रेडिएटिंग होता है और वो बना रहता है, अटैक आने के बाद भी वो दर्द वहाँ पर आपको बना रहता है। जो panic attack होता है वो जो दौरा होता है बीस से तीस मिनट का जो प्रॉब्लम ये होती है पेशेंट को, वो पूरी तरह से उसके बाद नॉर्मल हो जाता है। जो ये पेन होता है पर्टिकुलरली जो चेस्ट का पेन होता है वो छः से लेकर आठ सेकंड तक का ही होता है और उसके बाद पेशेंट बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है। Panic attack और Heart Attack में डिफरेंसेस यही होते हैं। और panic attack के पीछे सिर्फ आपका माइंड होता है और Heart Attack के पीछे आपकी फिजियोलॉजी होती है, आपकी पैथोलॉजी होती है जो हार्ट की होती है।
भले से panic attack के पेशेंट को लगता है कि उसको Heart Attack हो सकता है, वो मरने वाला है, लेकिन बेसिकली ऐसा कुछ होता नहीं है। लेकिन अगर आपको हार्ट के इश्यूज रहते हैं और अगर आपको ऐसे सिम्टम्स महसूस होते हैं तो ज़रूर आपको फर्दर इन्वेस्टिगेशंस कराने चाहिए। तो फ्रेंड्स, जो panic attack होते हैं वो तीन तरह के होते हैं। एक सिचुएशनल होता है, एक प्री डिस्पोज होता है, एक अननोन होता है। अननोन बहुत कॉमन होता है। अननोन इसलिए होता है क्योंकि आपको पता भी नहीं होता है कि सिचुएशन में आपको डील कैसे करना है। अचानक से वो सिचुएशन आपके सामने आ गई, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मुझे इस सिचुएशन में क्या करना चाहिए, तो उस समय आप प्रॉपरली आप बिहेव नहीं कर पाते हैं और अटैक आपको आ जाता है। प्री डिस्पोज्ड होता है जिसमें आप पहले कहीं किसी सिचुएशन में आप गए हों और वहाँ पर आपके साथ अच्छा नहीं हुआ हो और कुछ ऐसी बुरी कुछ यादें हों उसके साथ जुड़ी हुई हों, तो ऐसे सिचुएशन में जो होता है उसको हम बोलते हैं प्री डिस्पोज्ड। उसके अलावा सिचुएशनल, मतलब आपको ऐसे सिचुएशन में आकर के ये कंडीशन बन ही जाती है। जैसे कि कोई पेशेंट आके बताते हैं कि वो जब भीड़ में जाते हैं तो एकदम से उनको पता नहीं क्या हो जाता है, मार्केट एरिया में जाते हैं या कहीं पे भी वो जाते हैं जहाँ पे ज़्यादा क्राउडेड एरिया होता है, उनको एकदम से चक्कर जैसा आने लगता है, सिर पे ठंडा पसीना आने लगता है, सिर घूमने जैसा लगता है और उनको अटैक आ जाता है। तो एक सिचुएशनल, मतलब करंट सिचुएशन अगर ऐसी बन रही है तब उस सिचुएशन में उसको अटैक आएगा। प्रीडिस्पोज में मतलब उस पर्टिकुलर जगह में जाने से उसको प्रॉब्लम होगी, जैसे कोई ट्रेन में जाने से प्रॉब्लम होती है, किसी को लिफ्ट पकड़ने में प्रॉब्लम होती है, किसी को केबल कार में जाने में ये panic attack जैसा होता है। तो तीन तरह की ये प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। अगर हम बात करें कॉम्प्लिकेशंस की, तो इसकी जो कॉम्प्लिकेशन होती है, पहली बात तो ये कि पेशेंट जो भी जिसको ये सिम्टम्स होते हैं वो लोगों से मिलने से कतरना कतराने लगता है, वो जाना नहीं चाहता है, किसी से मिलना नहीं चाहता है, क्योंकि वो इस सिचुएशन से वो बचना चाहता है। इसके साथ इसके कारण उसकी जॉब अफेक्टेड हो सकती है, उसके रिलेशंस अफेक्टेड हो सकते हैं, उस इकोनॉमिकली अनस्टेबल हो सकता है। और कई बार ऐसे लोग ड्रग्स अब्यूज़ करने लगते हैं, स्मोकिंग करने लगते हैं, अल्कोहल लेने लगते हैं। तो panic attack की कॉम्प्लिकेशन यही है कि अगर आप बीमारी को समझ नहीं पाते हैं और अपने आप को नेगेटिव ही लेके जाते हैं कि ये जो मुझे है ये इस, इससे मैं निकल नहीं सकता हूँ, तो ये बहुत ज़्यादा आपके ऊपर इम्पैक्ट डालती है और आपका जो प्रोग्रेस होता है लाइफ में वो कहीं ना कहीं रुक जाता है। तो फ्रेंड्स, अब मैं बात करने वाली हूँ कि आपको करना क्या चाहिए अगर आपको panic attack या पैनिक डिसऑर्डर है। तो फ्रेंड्स, पहली चीज़ तो ये है कि ये एक बीमारी नहीं है, क्योंकि इसके नाम के साथ जुड़ा हुआ ये डिसऑर्डर है, मतलब नॉर्मल से थोड़ा हट के ज़रूर है, लेकिन ये एक बीमारी नहीं है। तो पहली चीज़ आपको करनी है कि जो रीज़न आपको पता चलता है, जैसे कि मैंने बताया कि हमेशा पैनिक डिसऑर्डर या panic attack के पीछे एक रीज़न होता है, तो आपको रीज़न फाइंड आउट करना है कि मुझे कितने टाइम से ये बीमारी शुरू हुई और उसके पीछे क्या बड़ा कारण हो सकता है। इसके अलावा आपको मेडिटेशन करना है। जो मेडिटेशन हम करते हैं तो जो हमारे ब्रेन के जो इम्पल्सेस होते हैं उनको हम शांत करते हैं, सेंसेशंस अच्छी आती हैं, पॉजिटिविटी आती है। पाँच से दस मिनट का टाइम अगर आप अपने लिए निकाल लेंगे तो बहुत हद तक इस प्रॉब्लम से अपने आप को दूर कर पाएंगे।
इसके अलावा अगर आप किसी भी तरह की एडिक्शंस में आपको है प्रॉब्लम, जैसे आप अगर अल्कोहल लेते हैं, स्मोकिंग करते हैं, किसी भी और तरह का नशा अगर आप करते हैं, तो ये आपको परेशान ही करेगा। भले से थोड़ी देर के लिए आपको रिलीफ मिल सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये आपको इफेक्ट करेगा। तो आप इसको चेंज करने की कोशिश करें किसी और चीज़ के साथ जिसमें आपको और ज़्यादा रिलीफ मिलता हो। इसके अलावा आपको अपना स्लीप साइकिल मेंटेन करना होगा। तो जिस टाइम पे आप सोते हैं रोज़, अगर आप उसी टाइम पे सोएंगे तो नींद अच्छी आएगी। और अगर जो panic attack वाले होते हैं, क्योंकि उनको नींद भी बहुत अच्छी नहीं आती है, बीच बीच में चौंक जाते हैं, आवाज़ के साथ डर जाते हैं, तो नींद पूरी होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसके अलावा बाकी वही सारी चीज़ें आपको करनी है, हेल्दी लाइफस्टाइल बनाना, हेल्दी फूड खाना है। और इसके साथ अब बात कर लेते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन की। तो फ्रेंड्स, मेरे जो पर्सनल एक्सपीरियंस में जो मेडिसिन मैं सबसे ज़्यादा यूज़ करती हूँ ऐसे पैनिक के केसेस में, वो होती है एकोनाइट। एकोनाइट हम कब यूज़ करते हैं? अगर आपको सडन कोई प्रॉब्लम हो रही है, एकदम से अटैक आ गया, तो आपके पास ये पॉकेट में ये मेडिसिन होनी चाहिए, वो है एकोनाइट। एकोनाइट हम हमेशा देते हैं जहाँ पे वायलेंस बहुत ज़्यादा होता है, तेज़ी से कोई सिम्टम्स आते हैं, सडन सिम्टम्स आते हैं, पेशेंट का चेहरा बिल्कुल लाल हो जाता है, घबराहट, पाल्पिटेशन, हार्ट ऐसा लगता है कि जैसे बाहर आकर धड़क रहा हो, ऐसे सिम्टम्स अगर आपको मिलते हैं तो ऐसे केसेस में हम देते हैं एकोनाइट। एकोनाइट आपके जेब में हमेशा होनी चाहिए और आपको हर एक रेस्क्यू, हर एक कंडीशन में आपको रेस्क्यू कर सकती है। अगर आप ऑफिस में हैं, अगर आप कार से जा रहे हैं, अपने कार के पास, कार में रख सकते हैं इसको, ऑफिस में रख सकते हैं। एकोनाइट को हमेशा अपने साथ में रखनी है। एकोनाइट की 200 पोटेंसी इसमें कारगर रहती है। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट मेडिसिन है आर्जेंटम निट्रिकम। दूसरी मेडिसिन है जो कि दी जाती है अगर आप पेशेंट आपको बताता है कि मुझे छः सात से दस साल से ये प्रॉब्लम रहती है, तो उन केसेस में हम आर्जेंटम निट्रिकम देते हैं, जहाँ पर बेसिकली जो प्रॉब्लम होती है पेशेंट को वो होती है क्लॉस्ट्रोफोबिया। क्लोज स्पेसेस से डर लगता है उसको, छोटी सी जगह में उसको घुटन महसूस होती है, छोटे से कमरे में है वो और दरवाज़ा अगर बंद है तो उसको उलझन होती है। लिफ्ट में लगता है कितनी जल्दी वो अपने डिज़ायर्ड फ्लोर पे पहुंच जाए, हाइट में जाएगा तब उसको प्रॉब्लम होगी, केबल कार में जाएगा तब उसको प्रॉब्लम होगी, कभी वो हिल स्टेशन पे गया तो लगता है कहीं ऐसा नहीं हो कि मैं जंप ही कर जाऊं। बहुत सारी वीडियोस में मैं आर्जेंटम निट्रिकम के बारे में बता चुकी हूँ और मेंटल डिसऑर्डर्स के केसेस में जहाँ पर इसको क्लोज स्पेसेस से डर लगता हो और हमेशा एक हड़बड़ी सी मची रहती हो, ऐसे केसेस में आर्जेंटम निट्रिकम बहुत यूजफुल मेडिसिन है। फ्रेंड्स, आर्जेंटम निट्रिकम में एक और इंपॉर्टेंट चीज़ देखी जाती है कि इसमें कभी भी कोई एंग्जाइटी होती है, कोई भी नई चीज़ होने वाली होती है, कुछ भी नया चेंज होने वाला होता है तो उसका पेट खराब हो जाता है। जैसे कि अगर आपके ऑफिस में कल ऑडिट होने वाली है या अगर कल कोई भी विजिट किसी की होने वाली है तो पेशेंट यही सोचता रह जाएगा कि कैसे सब कुछ हो पाएगा, क्या सब कुछ सही से हो पाएगा। इसके चक्कर में वो बार बार पेशाब करने जाता रहेगा, बार बार वॉशरूम जाता रहेगा, लूज़ मोशन उसको हो जाएंगे। बच्चों की अगर हम बात करें तो अगर उनका एग्ज़ाम होगा तो उसके उनके बच्चों का पेट खराब हो जाएगा। तो ऐसे सिम्टम्स जिसमें माइंड के कारण पेट खराब हो जाता है, माइंड के कारण आपको फिजिकल सिम्टम्स आते हैं, तो वहाँ पर हम आर्जेंटम निट्रिकम दे सकते हैं।
अगेन आर्जेंटम निट्रिकम को आपको 200 पोटेंसी में ही लेना चाहिए। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं तो नेक्स्ट मेडिसिन आ जाती है लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम के केसेस में, एंग्जाइटी के केसेस में हम देते हैं, पैनिक डिसऑर्डर के केसेस में हम तब देते हैं जब पेशेंट को कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर मिल गई, ऑफिस में कोई भी काम उसको मिल गया, घर से कोई उसको काम मिल गया जिसमें उसको बहुत जिम्मेदारी निभानी है, बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ उस काम को पूरा करके देना है, तो जब तक वो काम पूरा नहीं हो जाता तब तक पेशेंट रेस्ट नहीं कर सकता। उसको एक एंग्जाइटी बनी रहती है, रात रात भर उसको काम को कंप्लीट करने की कोशिश करेगा, उसको लगेगा पता नहीं मैं इस काम को सही से कर भी पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगा। और ऐसे पेशेंट जो होते हैं उनको हमेशा गैस्ट्रिक कंप्लेंट्स हमेशा बनी रहती हैं। तो ऐसे केसेस में लाइकोपोडियम इज़ अनदर मेडिसिन जो कि बहुत अच्छा काम करती है। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करेंगे और नेक्स्ट मेडिसिन है जेलसीमियम। जेलसीमियम में पाल्पिटेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब पाल्पिटेशन का मतलब हुआ कि दिल ऐसा लगता है कि धड़क धड़क के जैसे लगता है कि बाहर ही निकल आएगा, बहुत ज़्यादा तेज़ उसको पाल्पिटेशन होते हैं, फ्राइट बहुत ज़्यादा होता है, डर बहुत ज़्यादा होता है, उसके कारण वो कांपने लगता है और इसके अलावा उसको भीड़ में जाने में बहुत डर लगता है। तो ऐसे पेशेंट जिनको अगोराफोबिया होता है, लोगों से डर लगता है, अकेले वो मार्केट नहीं जाना चाहेंगे, लगता है कि कोई साथ में मेरे साथ चलना चाहिए, भीड़ वाली जगह को अवॉइड करेंगे, किसी स्ट्रेंजर से बात करना अवॉइड करेंगे, तो ऐसे लोगों के केसेस में बहुत अच्छा काम करती है। एग्जामिनेशन फंक एक ऐसा सिम्टम है जिसमें जेलसीमियम काम करती है, जिसमें एग्ज़ाम से पहले जो बच्चे होते हैं उनके अंदर बहुत तरह की एंग्जाइटी आ जाती है, तो ऐसे केसेस में भी जेलसीमियम बहुत यूज़फुल है। तो फ्रेंड्स, जेलसीमियम में दो सिम्टम बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो है कि हार्ट के जो बीट्स है बहुत तेज़ हो जाती है, पल्पिटेशन बहुत तेज़ हो जाती है और कंपन इसमें आता है। तो ऐसे केसेस में जेलसीमियम काफ़ी उपयोगी है और जेलसीमियम को भी हम 200 पोटेंसी में दे सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन है कैलियार्स। कैलियार्स में क्या होता है कि इसमें जो पेशेंट होता है उसको हमेशा अपनी हेल्थ को लेकर के एंग्जाइटी रहती है। हमेशा उसको लगता है कि उसको जो भी छोटी छोटी से सिम्टम्स हो उसको बड़े सिम्टम्स लगते हैं। अगर उसके हार्ट बीट तेज़ हो गए तो उसको लगता है उसे हार्ट फेल ही होने वाला है। अगर उसको छोटा सा भी कोई ग्रोथ बॉडी में दिख गया लगता है उसको कैंसर ही होने वाला है। गले में कोई खराश हो गई तो लगता है अब गले का कैंसर होने वाला है। तो हमेशा एंग्जाइटी बनी रहती है हेल्थ के अबाउट। और इस केसेस में जब पैनिक का कंडीशन आ जाता है, छोटी सी दिक्कत से उसको पैनिक जैसा महसूस होने लगता है, तो ऐसे केसेस में काली आर्स बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन है। एक और मेडिसिन है जिसको हम नहीं छोड़ सकते हैं, वो है आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन है जो ओसीडी के केसेस में दी जाती है। जैसे कि ऑब्सेशन बहुत ज़्यादा रहती है, उस काम को करने के बिना किए वो चैन से नहीं बैठ सकता है, रेस्टलेसनेस बहुत ज़्यादा रहती है, उलझन बहुत ज़्यादा रहती है, रात में ये सिम्टम्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं और पेशेंट को हमेशा लगता है कि जब तक पूरी तरह से मैं सफाई नहीं कर दूंगा तब तक कहीं ऐसा नहीं हो कोई बीमारी आ जाए, कोई जर्म्स आ जाए, घर में कोई भी आएगा और वो मान लीजिए कि सोफे पे बैठ के वो जा रहा है वापस, तो वो सोफे को पूरा क्लीन करेगी, उसको लगेगा जहाँ जहाँ पे उसने टच किया मैं उस जगह को क्लीन करूँ। तो ऐसे केसेस में जहाँ पर जर्म की कॉन्टेमिनेशन का उसको डर रहता है, ऐसा लगता है कि बाहरी कोई भी आएगा और उसके घर में कॉन्टेमिनेशन कर देगा, कोई इन्फेक्शन करके जाएगा, तो ऐसे केसेस में आर्सेनिक एल्बम बहुत इंपॉर्टेंट है।
आर्सेनिक एल्बम में पेशेंट जो होता है बहुत रेस्टलेस रहता है, यहाँ से वहाँ घूमना चाहता है, चहलकदमी करना चाहता है, लेकिन शरीर इतना वीक होता है कि वो ऐसा कर नहीं पाता है। मेंटली बहुत ज़्यादा परेशान रहता है, रात रात भर उसको जगना पड़ता है, रेस्टलेसनेस बहुत ज़्यादा रहती है। तो ऐसे केसेस में आर्सेनिक एल्बम बहुत इंपॉर्टेंट है। आर्सेनिक एल्बम को भी हम स्टार्ट करेंगे 200 पोटेंसी से और डिपेंड करता है जैसे उसको सिम्टम्स रिस्पॉन्ड करते हैं वैसे ही उसकी पोटेंसी को चेंज किया जा सकता है। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट मेडिसिन है इग्निशिया। इग्निशिया टीनेजर्स के केसेस में बहुत अच्छा काम करने वाली पैनिक डिसऑर्डर के केस में मेडिसिन आती है। तो इग्निशिया में क्या देखा जाता है कि इग्निशिया में हमेशा बच्चे से हम बात करेंगे, जिससे भी जो भी हमारा पेशेंट होगा उससे हम बात करेंगे तो एक स्ट्रेस की हिस्ट्री बताएगा वो, या तो उसके मदर और फादर में से किसी की बचपन में ही डेथ हो चुकी होती है, या उसके अगर हम हस्बैंड वाइफ की बात करें तो उसमें से किसी के साथ ऐसा हो चुका होता है, या बहुत ओवर स्ट्रिक्ट आपको पेरेंट्स मिले होते हैं जो हमेशा अपना कंट्रोल रखते हैं बच्चों के ऊपर, ऐसे बच्चों के ऊपर ये मेडिसिन बहुत अच्छा सूट करती है, जिसमें हमेशा एक सदमे के बाद आपको पैनिक डिसऑर्डर की कंडीशन आ रही है। हमेशा एक सदमा लगा हुआ होता है, चाहे वो छोटा हो चाहे बड़ा हो, लेकिन उसका असर आपके दिमाग में अभी तक बना हुआ है। तो ऐसे केसेस में panic attack या पैनिक डिसऑर्डर के केसेस में ये मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। इग्निशिया को हम वन एम पोटेंसी में दे सकते हैं। ये कुछ सेट ऑफ मेडिसिन हैं जो आपको सिम्टम के हिसाब से लेनी है फ्रेंड्स, बट यहाँ पर मैं आपको एक कॉम्बिनेशन भी बताना चाहूँगी जो कि मैं अपने क्लिनिक में काफ़ी ज़्यादा यूज़ करती हूँ और पेशेंट बहुत अच्छा इंप्रूव करते हैं अगर इनकी कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन के साथ ये एडिशनल मेडिसिन भी दी जाती है। अगर आपके सिम्टम्स पूरी तरह से किसी भी प्रॉब्लम में मैच नहीं हुए, किसी भी मेडिसिन का नहीं मैच हुए, तभी भी इस मेडिसिन को आप लेंगे तो बहुत ओवरऑल आपको फ़र्क पड़ेगा। ये मेडिसिन है अवीना सडावा का मदर टिंचर और अश्वगंधा का मदर टिंचर। ये दोनों मदर टिंचर्स बहुत अच्छा काम करती हैं। दोनों के ऊपर मेरी सेपरेट वीडियो है, डिटेल्स आप वहाँ से दे सकते हैं। यहाँ पर मैं सिर्फ इतना बताना चाहती हूँ कि panic attack के केस में अगर इन दोनों मेडिसिन को आधे गिलास पानी में दस दस बूंदें डाल करके दिन में दो बार लिया जाए और कम से कम दो महीने तक इसका सेवन किया जाए तो बहुत हद तक आप अपने माइंड के इमोशंस को कंट्रोल कर सकते हैं, आप पैनिक अटैक्स को कंट्रोल कर सकते हैं, सोशल एंग्जाइटी को कंट्रोल कर सकते हैं, जो भी आपको ऐसे मेंटल डिसऑर्डर्स आते हैं उनको कंट्रोल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये सारी जो इन्फॉर्मेशन है ये है panic attack और पैनिक डिसऑर्डर के बारे में। ये एक कंडीशन है जिसको आप पूरी तरह से अपने आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Wishing a very good health. Thanks for watching.